हेलो दोस्तो वेल्कम बेक टो अलिनन चैनल मैं आज आपको एक हेल्फ टीप्स के बारे में बताऊंगा जो कि हाइड्रोक्रोडिक एसिज के साथ आपका जो घर पर माजन है जो भी टूथ पेस्ट आपको यूज करते होंगे उसके साथ क्या रियक्शन होती है वो मैं आज दि अधरल यायर विदिंग मारजन है जो में उसका स्था करता हूं तो यह चार जगम में में थोडी थोडी सैंपल ले लेता हूं अब यह घर पर कर सकते हैं मैं हाइड्रोक्लोडिक एसिड के साथ रियक्शन इसलिए दिखा रहा हूं कि में हमारे अंदर में भी हाइड्रोक्ल इसमें हाइड्रोक्लोडिक एसिड है यह दिखा लेती हूं यह देखिया हाइड्रोक्लोडिक एसिड 10.5% तो ज्यादा तो नहीं है तो थोड़ा बहुत है अब घर पर करके देख लीजिए आपका जो टूथपेस्ट है तो सभी के पास यह हाइड्रोक्लोडिक एसिड तो घर पर मिली सकता है तो अब अगर भर पर कर रही हो तो 10 ml के असपास ले लीजिए अगर हर्पी ले ली तो तो मैं उसके 10 ml के असपास ही लेता हूं कुछ दिर वेट कीजिए और देख लेजिए क्या होता है यह देखिए रियक्शन स्टार्ट हो चुका है बाबल सार आए यह देखिए यह कोई भी रियक्शन नहीं हुआ है यह दोनों ही रियक्शन हो चुका है मैक्सिमम लोगों ने सुबह उटने के बाद ब्रास करता है तो सुबह उटने के बाद हमारा पेट पुड़ा खाल ली गया था है अगर यह माजन चला गया पेट में तो ऐसा रियक्शन होगा यह तो शोरी है मैं इस वीडियो स्पेसली अंडर फाइव और सिक्स यर्स की जो चील्डन है जो भी वच्चा है उसके लिए मैं एक्स्प्रिमेंट कर रहा हूँ दिखाणा होगा क्योंकि ऐसा होता है कि वच्चों ने माजन जादा ले लाता है और ब्रास करते बाक्त कुछ खा भी लेता है तो अगर खा ले इस माजन को तो ऐसा कुछ रियक्शन्स होगा उसके अंदर इसके जरीए में पेट में दर्द हो सकता है और भी कापी सरे प्रॉब्लम आ सकता है उसके तो इसके बारे में आप सिंसेर रहें और इस वीडियो को आप सेयर कीजिए आपके फैमिली के साथ दिखाएं और खुद भी देख लीजिए एक्स्प्रिमेंट करके यह देखें कुछ दिर बाद यह नजरा हुआ कैसा चमटकर हो रहा है इस माजन के साथ देखें आप कुछ दिर बाद पैशन ही नहीं पाओगे कि यह कौन सा माजन है यह देखिए यह कोई भी रियक्शन नहीं हुआ है इसके साथ अब देखिए क्या हो गया है तो समाजिए अगर कोई बच्चा खा ले माजन को तो क्या होगा इसके पेट के अंदर यह थोड़ा थोड़ा करके रोज डेली होता जाए तो उसके पेट में दर्द होता है और भी कापी सरे प्रॉब्लम आ सकती है तो इसके बारे में जरूर आप बताईए आप घरवालों को टूथपेस्ट चेंज करे यह ना करे यह तो आपके फैजला है लेकिन मैं आपको बताऊँ कि मेरा जो कहना है कि आप ब्रात में ब्रास कीजिए अगर खाने के बाद ब्रास करों कि तो ऐसा रियक्शन्स होगा लेकिन इसका एफिक्ट जादा नहीं होगा अगर खाली पेट ब्रास करो तो ऐसा रियक्शन्स होगा पेट में अंदर सहिए इमाजन में जो फ्रेड रहता है उसके साथ ही घ्रीग ऐक्षिड का रियक्शन हो रहा है तो फ्रॉरीड दातों का जो अनमेल है आपको पॉलिस करके सब बना देता है गलेजी बना देता है इसे देगने में ब का क्वालिटी वह स्ट्रेंट कम पर जाता है तो अगर अब ठंडा या गरम पानी पिलो पियो तो पेन होता है नब पर एफिक्ट डालता है मैंने जब यह जाना तो मैं यह तूध कम जल यूज करना सुरू कर दिया तो इसके देख सकते हैं अलोवेडा तूलसी मींट हनी नीम ग्लोब ऐसे कही अर्विदिक कॉम्पोनेंट है इसमें कोई केमिकल नहीं है इसलिए यूज नहीं होड़ा है इस टूध पिस्ट का बहुत सरी यूजे से अगर आप डिटेल से जानना चाते है इस टूध पेस्ट को तो आप कॉमेंट कीजिए काफी लोगों ने मेरे साथ ही माजन लेकर गया है और यूज कर रहा है तो ठीक है अज के लिए इतना ही और थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो